मद्धिप्रदेश जरा लिये चलते वहां महिला सश्रक्ती करण का नया अध्याय शुरू होता नजर आ रहा है दरसल जन्म दिन पर शिवराज ने यहां पर लाटली बेहन योजना की शिरुवात की है हर मही ने हर एक हजार रुपे मदद देने की बात कही गई है पांच मार्च को हाला कि धाई लाग से कम सालाना आये वालों को ही इस पर लाब मिलेगा 30 अपरेल 2023 तक आवेदन की अंतिम तिथी है मद्धिप्रदेश की मुख्य मंतरी में ये नई स्कीम लाँच की है हर मही ने दस्तारी को खाते में आएंगे एक हजार रुपे तो जन्म दिन बेहनों को पहार अपने जन्म दिन पर शिवरा सिंग चौहान देते हुए पांच मार्च 2023 से योशना की शरवात होई धाई लाग से कम सालाना आये वालों को इसका लाब होने वाला है ताकि प्रदेश भर में बेहनों को परिसानी ना हो ये फारम कैसे भरना है तो एक बहन है जिसका फारम मैं भरूँगा स्वयम और बहन से मैं पूछ रहा हूं कि क्या क्या चीज़े भरनी हैं तो मैं पूछता जाऊंगा बहन बताती जाएगी और मैं फारम भरता जाऊंगा सब ध्यान दे रही हैं बहने सब दहान दे रही हैं ठीक बहन आपका समगर आईडी नंबर क्या है एक साथ दो फिर से बताई एक एक साथ दो तीन चार चार छे छे पाच छे के बाद पाच पाच ठीक पाच फिर पाच की सिंय अच्छा आपका आधार नंबर इसको बताना नहीं है मुझे बता क्योंका आधार नंबर गोपनी रहना चाहिए यह मैं अलग से आपका लिख लूंगा आपका नाम कवीता मस्तेरिया कवीता मस्तेरिया यह कवीतान मस्तेरिया हो गया है बेन आपके पती का नाम श्री राहुल मस्तेरिया श्री राहुल मस्तेरिया आपकी जन्म तिथी 27 27 अक्टुबर 1990 आपका पता बहन मकान नंबर 220 रतन कालोनी रतन कालोनी रतन कालोनी रसुली बेलदार रसुली बेलदार रसुली बेलदार जिला भोपाल यह सब ध्यान से सुनना है मैं इसलिए कर रहा हूँ यह कि ताकि आपको क्या-क्या भरना है वो पता रहे यह भोपाल हो गया फिर मोबाइल नंबर पिन कोड चार छे दो शुन्य सुन्य तीन तीन आठ आठ तो अपने जन्र दिन के मौके पर स्वगात लेकर पहुचे शिवरासिंग चौहां पाचमार 2023 से योजना के शिरवात यह हुई है नई स्कीम लॉंच हुई है लेकिन धाई लाग से अगर आपकी इंकमा कम है सालाना तो आपको इसका फायदा मिलेगा 30 सप्रेल 2023 तक आवेदन की अंतिम्ति थी है आप तब तक उसमें आवेदन कर सकते हर मैंने 10 तारीक को आपके खातने में 1000 रुपए आ जाएंगे अरज और तक बात बता सब गुचों की नहीं और एक बात और सुनना कई काम और किये जैसे दारू के दुकान के संग आहाते थे सारे आहाते बंद अब कोई दारू का आता नहीं रहेगा बेहनों को परेसान करने वाला कोई काम नहीं करने दूंगा मा बेहन बेटी के साथ अगर कोई ने दुराचार किया तो सीधा भाशी के भंदे पे लटकाया जाएगा बता तुम्हारा भाईया अच्छा है की नहीं और भारती जंदा पार्टी की सरकार अच्छी है की नहीं तो आज मुझे बताओ सब हमारे साथ रहोगी सब मिलके साथ काम करेंगे भाईया का भी साथ दोगी तो आएए अपने अपने स्थान पर खड़े होके हम सब भी संकल्प करें कि सच्छी योजना का हम सब लाब उठाएंगे सरकार की योजनाओं का हम लाब उठाएंगे और भाईया के साथ जाएंगे चलेंगे मिलके सब काम करेंगे और अपनी जिन्दगी बदलेंगे बोले सब तयार ओ तो पीछा तक जा तक मेरी बेने खड़िये मेरे साथ मेरे साथ जाने के पहले संकल्प लेगी कि भाया तुमने जिन्दगी बदलने का अभियान शुरू किया है हम भी तुमारे साथ भारती जन्ता पार्टी की सरकार के साथ चलेंगे ताकि ये सरकार बनी रहे और बेहनों के काम करती रहे मद्द पृदेश को आगे बढ़ाती रहे बोलो सब तयार ओम